चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर है हमारा माटीरियल अब कुछ बच्चों के माइन में डाउट होगा सर आप तो अभी करवा रहे थे पहले प्रॉसेस और प्रॉसेस के अंदर था इक्विलेंट मेथर्ड प्रॉसेस के अंदर था इक्विलेंट मेथर्ड equivalent method की बात करूँ तो उसके अंदर ना एक concept आता है आपका लीफो फीफो और वेटेड तो अगर आपको लीफो और फीफो और वेटेड नहीं आता तो वो concept आप नहीं सीख पाऊगे क्यों वहाँ पे वो apply होना है तो काफी बच्चों ने first term का कर रख है मतलब first semester का करा हुआ है और कुछ बच्चों को याद है कुछ को नहीं है तो पहले material का में वो वाला portion यानि material छोटा सा chapter है और chapter छोटा सा है chapter आसान है लेकिन exam के point of view से highly important है regular वाले बच्चे है उनके exam में वाइव अभी सी से लिया जाएगा चाहे आपका practical project हो major chapter रहता है और कई बार ये exam में कई बा तो कई बार आपके exam में 30 number का material chapter आये हुआ 30 marks का यानि दो question पूरे पूरे material के पूछ लिए गया है यानि material chapter easy है और concept इसके अंदर क्या करा हुआ है उन्होंने बाटा हुआ और examiner का priority रहता है कि हर एक concept में से question दे दे तो हमारे अगर book की मैं बात करूँ तो आपके book में जो chapter number होगा ये chapter number होगा आपके book में second जिसके पास book है महिश्वरी मित्तल उसके book में चाहे कोई भी बच्चा हो whatever honors का हो चाहे program का हो फरक नहीं पढ़ता आपके दोनों ही book में क्यूंकि मैं महिश्वरी मित्तल के book से ही कराऊँगा तो इसके अंदर आपका है second chapter तो ध्यान दीजिए सबसे पहले हर वार की तरह हम इस chapter में ये देख लेंगे कि इस chapter में हम क्या-क्या सीखने वाले हैं क्या-क्या concept रहेगा एक तो रहेगा हमारा एक होगा हमारा इसके अंदर material या फिर मैं उसे बोलू simple word में EOQ के नाम से समझ में आ जाएगा भी लिखेंगे ना तो समझ में आ जाएगा एक होगा इसके अंदर EOQ Economic Order Quantity इसके अंदर level of inventory भी करेंगे हैं एक होगा हमारा store laser एक होगा हमारा store laser और कुछ इसके अंदर important theory भी है जिससे examiner पूछेगा इसमें से question आएगा ये नहीं आएगा 100% आएगा इसमें से भी 100% पूछा जाता है और theory में से भी पूछा जाता है बस क्योंकि आपका question जो बनता है आपके book के अंदर जो second question होगा आपके question paper में उसके अंदर आपका कैसे question बनेगा मान लेते हैं आपका second question है A होगा और B और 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 में भी A और B ऐसे रहता है question तो A part में मान लेते हैं EOQ दे दिया इसने और एक theory डाल दिया B part में आपका store laser दे दिया और एक theory दे दिया तो इस तरीके से paper design कर देते हैं इस chapter में से यानि question number 2 है वो fix इस chapter में से तो पूछेगा यह पूछेगा तो हम सबसे पहला करेंगे कौन सा concept EOQ और EOQ क्या है economic order quantity और सबसे पहले ये वाला जो concept हम करने वाले इसका बनाने का क्या motive था motive ये था इस वाले concept को बनाने का ध्यान से समझिएगा बहुत simple है बहुत simple है ये होता ये था कि जब कभी भी कोई भी goods को खरीदने जाता था material किस को जुरत पढ़ता है हर जगा जुरत पढ़ता है hospital में hospital में क्या medicines वगएरा होते है उनके जो भी आपके hotel में भी जुरत पढ़ता है hotel के अंदर क्या है उनके जो भी goods है या फिर खाने पीने का समान है इसके साथ साथ अगर मैं बात करूँ school में books वगएरा library में आना है ये सब जुरूरत पढ़ता है या फिर किसी भी grocery store में बात कर लो आप वहाँ भी जुरूरत पढ़ता है तो ना कई बार ऐसा होता है कि हम जब ज़्यादा समान खरीदते ना bulk में तो उससे एक advantage तो मिलता है क्या advantage मिलता है समान सस्ता उसके दूस इसरे side disadvantage क्या है उसको रखने का खर्चा आपके उपर बढ़न आ जाएगा अगर आपके पास मान लेते हैं storage का excess capacity है तब तो आप रखिए लेकिन जरूरी नहीं है कि सर्फ जगह होना चाहिए किसी भी समान को store करने का आपको उस समान को store करने के लिए कहीं ना कहीं आपको उ दुकानदार हो या आप एक wholesaler हो कोई भी हो तो आपके सामने material खरीद होगे मान लेते हैं material जब भी खरीदते हो ना तो बहुत कम chances है कि आपके दुकान के side में ही कोई दुकान हो जहां से आप समान लाके बेचते हो maximum chances है मान लेते हैं आप Delhi में हो और Delhi में ही place अगर मैं बात क जहां पर wholesaler marketer generally वहीं से खरीदते हैं और आप जो Delhi में हो वो रोहिनी में हो ठीक है ना रोहिनी में हो आप तो यहां से यहां तक आप जब जाओगे CP में तो आप मुझे बताइए by travel से जाओगे अगर आपको इतना अंदाजा जरूर होता है कि Delhi की कितने खपत होती है आपक कितना आपका consumption है डेली के दुकान में इतना तो थोड़ा बहुत आइडिया लगी जाता है आपका अगर मान लेते हैं 10,000 यूनिट पूरे साल में खतम होना है 10,000 यूनिट क्या बोल रहो है पूरे साल में यानि इसको हम क्या बोल सकते है एन्वल और एन्वल आपको 10,000 या 100,000 यूनिट करके लाते हैं तो आप कितनी बार जाओगे CP आपका पूरे साल में 10,000 है 100,000 यूनिट करके आप लाने जाते हो तो यानि आप कितनी बार जाओगे 100 टाइम और 100 टाइम में जाने आने का क्या होगा किराय लगेगा ही नहीं लगेगा लगेगा एक इस से आपका फाइदा तो हुआ कि जाना आपको सिर्फ दस बार ही लेकिन दूसरा स्टोर करने के आपके पास फैसलिटी नहीं है वहाँ भी नुकसान हो गया कैसे डिस्ट्रॉइड हो गया मान लेते हैं कुछ समान हमारे इधर उदर डिस्ट्रॉइड हो गया कुछ आपके गर्मी के वज़े से खराब हो गया कुछ इस तरीके से हो सकता है पैकेट इदर उदर चले गया तो आपने बोला है यार दस-दस लाते हैं तो महंगा पड़ता है हजार लाते हैं तो फिर स्टॉक हमारा डिस्ट्रॉइड हो रहा है ऐसी कोई तरकीब तो आए कि हमें कितना लाएं जो कि हमारा सब कुछ ठीक रहे है तो उस केस के अंदर इस चैप्टर का जो बनाया गया बोला गया आपको लाना चाहिए एक ऐसा क्वांटिटी जहां पे आपका समान लाओ तो नुकसान भी ना हो और आपका frequently भी क्या हो जाए आना जाना कम हो जाए ठीक है न यानि आपको दो चीजों की चिंता सता रही है आपको दो चीजों की tension है एक number one कि बार बार आना जाना पड़ रहा है तो जब आप यहां से यहां जाते हो ना समान लाने या लाने के लिए तो उसको बोलते है ordering cost उसको कौन से cost बोलेंगा है क्योंकि जाना पड़ रहा है order करना पड़ रहा है फिर लेके आना उसे ordering cost उसके बाद दूसरी tension है समान तो ले आए लेकिन उसको क्या करना है आपको store तो दूसरी आपको tension है storing cost और storing cost को मैं बोल सकता हूँ caring cost ठीक है ने इसको क्या बोल सकते हैं यानि आपके सामने दो challenges है एक आपको आने जाने का भी खर्चा minimize हो जाए और आपका रख रखाओ का भी खर्चा क्या हो जाए minimize जहां पर ये दोनों खर्चे आपके minimize होंगे आप क्या कहोगे हाँ ये हमारा best level है इतने इतने unit हमें हर बार लाना चाहिए लेकिन इसे बताएगा कौन इसे बताएगा इस chapter के अंदर EOQ इसलिए इसका नाम है economic order economic का मतलब best level order quantity वो best level quantity जिस पे आपको order कर लेना चाहिए तो समझ में आए पहले EOQ का मतलब लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत और आ जाता है question करते टाइम पे क्या कि कई बार आपको shopkeeper आफर दे देता है कि आप ज्यादा bulk में खरीद होगे तो आपको हम discount देंगा जैसे 10 रुपे का unit है अगर आप 500 unit खरीद होगे एक साथ में तो हम शायद आपको 9 रुपे unit भी provide करते हैं तो इस पे question में सबसे पहला step है हमारा कि जी हमारा कितने unit हमें order करना चाहिए तो कितने unit order करना चाहिए इसका simple सा जवाब है जहाँ पे यह formula है काफी बच्चे इसको formula के तरीके से treat करते हैं और formula के हिसाब से करते भी हैं लेकिन यह formula नहीं है actual में यह logic है कहने का मतलब था जब EOQ को बनाया जा रहा था या EOQ को जब बोला गया तो बोला गया कि जहाँ पे ordering cost मैं AC लिख रहा हूँ ordering cost को ठीक है न और carrying cost को मैं CC लिख रहा हूँ बाद में full form लिख दूँगा चिंता नहीं करना आपने ordering cost equal to carrying cost होगा वो आपका best level माना जाएगा कि इतने quantity आपको क्या कर लेना चाहिए order कर लेना चाहिए EOQ के लिए एक formula है अभी फिलाल मैं formula बोलूँगा इसे formula क्या है 2 आपका A, O और under root divided by C यह formula अब इस formula को पहले मैं हर components को explain करता हूँ sir हर components में 2 को तो मैं explain कर नहीं सकता A को explain करता हूँ A का मतलब है annual annual demand अब O का मतलब क्या है ordering cost और C का मतलब क्या है carrying cost पहले तो यह abbreviation जो मैंने लिखा है इसके अंदर यह समझ मैं है EOQ का full form एक बार बता दो क्या है economic order quantity अब यह formula है काफी बच्चे इसको formula के तरीके से समझते हैं लेकिन मैंने कहा जी यह formula नहीं है जहाँ पे हमारा ordering cost और carrying cost क्या आजाए equal वहाँ पे बोलेंगे हमारा यह best level है अब एक बार हम समझते है sir ordering cost को किस तरीके से हम determine करेंगे ordering cost को मुझे बताना formula मैं नहीं लिखूंगा आप नहीं बताना है मैंने कहा कि मान लेते हैं कि 10,000 unit है unit हमें पूरे साल में जाना है yearly 10,000 unit हमें पूरे साल में करना है यह क्या है हमारा yearly है और एक बार में मैं unit जो demand करूँगा वो मान लेते हैं कि मैंने करा 1000 unit एक बार में लूँगा तो बताइए कितने चक्कर लगेंगे जाने आने में यानि आप एक बार में कितने unit लाना चाहते हो तो जो unit लाना चाहते हो आप मैं उसे economic बोल देता हूँ जो unit आप लाना चाहते हो उसे क्या बोल दूगा मैं economic तो इसका मतलब आप बोलना चाहते हो सर यहाँ पे जो ordering cost है ना वो क्या होगा वो होगा आपका annual demand divided by into मैं हर बार का rate rate को छोड़ते हैं अभी हर बार को rate को छोड़ते हैं हर बार के rate को छोड़ देते हैं ठीक है ना तो सबसे पहले देखो यहाँ पे ordering cost का मतलब क्या annual demand divided by EOQ मैं इसी को equal करने की गोस्त को पहले यह समझ में आया नहीं आया बताओ यह clear है क्योंकि मैंने बोला order करना है आप मैंने बोला कितने unit order करना है जी दस हजार पूरे साल का अगर दस हजार पूरे साल का एक बार में कितना लेने जाओगे आप हजार तो ultimately आपके पास क्या आ गया A D divided by E O Q अब carrying cost की बात करते हैं carrying cost जो होता है ना आपको milk रखना हो और आप अगर 500 लिटर milk लाते हो उसके लिए आपको दो फ्रिज की जुरत है और एक का किराया 500 रुपे है समझ रहे हैं मैं क्या बताना चाहता हूँ आप लेके आए 1000 लिटर तो 500 लिटर आपने यहां रख दिया दूद और 500 लिटर यहां रख दिया 1000 एक बार मिलाए किराया कितना जा रहा होगा इस फ्रिज का बताओ 500 इसका 500 इसका कितना किराया जा रहा है 1000 किराया जा रहा है धिरे धिरे milk बिकता जाएगा बिकते बिकते माल लेते हैं कि 500 लिटर खतम हो गए तो मैं सिर्फ इसका किराये दूँगा या मैं इसका भी किराये दूँगा दोनों का जब मेरा 500 लिटर खतम हो चुका है बिख चुका है तो मैं यूज कौन सा कर रहा हूँ तो मुझे कौन सा किराये पे करना चाहिए सिर्फ 500 करना चाहिए It means carrying cost constant नहीं रहता मैं बोल सकता हूँ स्टार्टिंग में जब goods लाये तो carrying cost क्या था? जैसे goods बिखता जाएगा मेरा carrying cost भी क्या होता जाएगा आपको पता हो या ना हो आपको पता होना चाहिए बहुत सारे ऐसे market में person ऐसी companies available है जो बोलता है per hourly के हिसाफ से मैं आपसे पैसे चार्ज करूँगा per hourly के हिसाफ से अब per hourly के हिसाफ से देखा जाए और per hourly के हिसाफ से quantity के हिसाफ से per slot के हिसाफ से हर customization available है मैंने का जी मिझे दो fridge की ज़ुरत है बोला हम आपके यहाँ दो fridge की ज़ुरत है हम रखवा देते हैं दो fridge आप जैसे जैसे यूज करोगे उसके हिसाफ से reading आएगा उसके हिसाफ से क्राए ले लेंगे हम पहले starting में कितने कर रहे थे हम दो unit कर रहे थे बंद करके न starting में कितने कर रहे थे ठीक है ठीक है तो starting में क्या था कि 2 था तो दोनों का मैंने ये कर लिया और एक एक मैं क्या समझाने की कोशिस कर रहा हूं समझ रहे हूं कि carrying cost constant रहता है नहीं रहता तो जब कोई चीज constant नहीं होता उसका rate निकालने के लिए आपको पता है क्या करना पड़ता है average उसके जब कोई चीज पता नहीं है मानलो किसी एक दिन 20 कमाई तो आपने normally daily कितना कमाया 15 कैसे average करके तो carrying cost निकालना हो ना अगर आपको तो मैं carrying cost की में बात करता हूं तो carrying cost होता है हमारा कि आपको जो समान लेके आये हो उसको ही तो रखना है आप जो समान खरीद के लाए उसी को तो रखना है और जो समान खरीद के या two गर दूँँ बात एक ही है तो हमारा ordering cost क्या है? annual demand divided by eo की एक तरीके से मैं बोल सकता हूँ कि मुझे इस से पता चल जाएगा कि कितनी बार आना जाना पड़ेगा जैसे आपने बोला सर 10,000 divided by आगर 1000 करोगे तो मुझे पता चल गया कि आप कितनी 10 बार जाओगे और 10 बार आओगे मैंने बोला एक बार का खर्चा 10 रुपे है तो आप फटा फट निकाल लोगे आप 10 बार जाते हो एक बार का खर्चा अगर आपका 10 रुपे है तो आपका total साल में ना खर्चा कितना आजाएगा? सौर पर बड़े इसली डिफाइन कर लोगे ठीक है ना? मैंने कहा यह फार्मूला जो ड्राइव हुआ है वो क्या बोलता है? ओर्डरिंग कॉस्ट और केरिंग कॉस्ट क्या हो जाए बराबर? क्या मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ AD annual demand divided by या annual demand को मैं A से denote कर देता हूँ ठीक है? EOQ is equal to EOQ divided by बोल सकता हूँ पहले इसको देखिया हूँ मैंने यह क्या बताया था? यह क्या है? ओर्डरिंग कॉस्ट यह क्या है? केरिंग कॉस्ट मैंने कहा आपका economic order quantity उस level पे होता है जहाँ पे ordering cost और carrying cost के आ जाए तो मैं अगर इससे ordering cost बोल रहा हूँ इससे carrying cost बोल रहा हूँ तो हमारा EOQ कितना निकलेगा? इन दोनों को equal कर देते हैं जब आप इन दोनों को equal करोगे ठीक है? और अगर इन दोनों को equal करते हैं तो आपके पास result क्या आता है? या मैं एक बार इसको और थोड़ा सा detail ले जाओं क्या? इन टू में rate कर दूँ मैं इन टू में rate और rate को मैं denote करूँगा उसे per order cost इन टू में मैंने क्या कर दिया? rate और यहाँ आगे per order और यहाँ पर क्या होगा? इन टू में C यानि carrying cost पहले यह देखिए मैं एक example ले लेता हूँ आप मुझे जवाब देना और यहीं formula में put करूँगा मेरा 10,000 unit मेरे को पूरे साल में चाहिए एक बार में मैं मंगवाँगा 200 unit और हर बार मंगाने का ordering cost जिसे मैं बोल रहा हूँ ordering cost मेरा है मान लेते है 500 रुपे और carrying cost है मेरा मान लेते है आपका 20 रुपे के हिसाब से 20 रुपे के हिसाब से सबसे पहले बताईए मेरा ordering cost कितना लगेगा 10,000 unit लाऊँगा मैं और एक बार मैं 200 लाऊँगा तो कितने चक्कर लगे 5 चकर लगे या कितने पचास कितने चकर लगे और एक बार जाने आने में कितना खर्चा हो रहा है हमारा ordering cost तो यानि अगर मैं इसको multiply 500 करूँ तो क्या हैगा 25,000 यानि आपको पूरे साल में आने और जाने में आपका कितना खर्चा हो रहा है पहले ये बात बताओ मुझे समझ में आई ठीक है एक और example लूँ या ये समझ में आया ordering cost समझ में आया इसके बाद carrying cost क्या है रखने का खर्चा आपका ये है रखना खर्चा भी जूड़ा नहीं है ये है रखना और ये आना और जाना खर्चा तो multiply जितने रुपे लग रहे हैं वो करोगे न मान लेते हैं कि मेरा मैंने बताया है कि मेरा economic order quantity क्या है 200 और 200 divided by 2 ये तो हो गया हमारा total और एक बार में कितना खर्चा carrying cost है मेरा 20 तो into में 20 तो क्या खर्चा आ जाएगा हमारा 2000 रुपे हमारा रखने का खर्चा है तो एक तो हमारा ordering cost है और एक हमारा क्या है carrying cost ordering cost का मतलब क्या हो गया माल को लाने ले जाने का खर्चा इसका मतलब क्या है actual meaning AD या A divided by EU Q आना जाना सिर्फ ये पता चल रहा round जैसे आपने क्या करा है यहाँ पर simply 10,000 divided by 200 तो आपको पता चला 50 तो 50 क्या है आपके round 50 बार आपको जाना पड़ेगा आना पड़ेगा लेकिन हर बार का खर्चा किस से निकालेंगे amount से तो इसलिए मैं bracket में क्या कर रहा amount की जगह पर मैं यहाँ पर लिख दूँगा O और इसकी जगह पर मैं लिख देता हूँ क्या C ताकि हमारा यह formula जो है पूरा drive हो पाए बताईए यहाँ तक समुझ मैं है इसका मतलब मैं simply कहूँ ordering cost और carrying cost तो ordering cost में multiply O हो रहा है और E O Q divided by 2 carrying cost में multiply क्या हो रहा है अब इसको हम solve कर लेते हैं एक बार यह क्या है हमारा divided by यह क्या आगे हमारा E O Q into में C divided by 2 multiply करते हैं 2 यह वाँ गया इसको करेंगे तो क्या आजाएगा और यह हमारा क्या है E O Q square into में C अब आपको पता है C को यहाँ से हटाना है तो उसके divide में करेंगे लो C आगे आपको पता है square को हटाना है तो इसको क्या करना होगा बन गया formula आप इसी equation को तो solve करना समझ में आ रहा है कैसे किया हमेंने solve और यहाँ पर मैंने क्या लिखा formula E O Q is equal to 2 A O divided by C आपने देखो मैं इतनी सारी बाते आपको पता है क्यों बता रहा हूँ क्योंकि आप से examiner कुछ नहीं ऐसा ने पूछेगा क्या बराबर करके दिखाओ आपको सारी detail देगा आपने put करना है आपका answer आपके hand में आएगा लेकिन कई बार इसके अंदर अगर case study based question पूछ लिया कि आप E O Q को explain करिए theory पूछा जाएगा what do you mean by the E O Q explain तो करो E O Q वो level होता है जहां पे हमारा ordering cost और carrying cost क्या होता है equal होता है formula को रखेंगे और दोनो formula को हम solve करके दिखा देंगे हमारे theory complete यही तो है हमारा E O Q पहले यह बात समझ में आई या नहीं आई या एक बार और बताओ इसे एक बार और बता दू यह clear है clear है यह कैसे मैंने काटा है जिसके पास mathematics नहीं था मैं simple बता दू square को हटाने के लिए आपको यहां root लगाना allowed है और C को मैं नीचे लेगे divide करके यहां बच गया E O Q अब मैं आपसे एक question पूछूँगा आप मुझे जवाब देना बड़ा simple question है और यह logical question है बुक से थोड़ी देर के लिए हटके चलना मैंने जो बताया है इसी के basis पे है मैं number one point मैं बताना चाहता हूँ ए ए का मतलब annual demand मेरा 10,000 unit है ए मेरा annual demand 10,000 unit है एक second हाँ जी come to the point एक question मैं basic question पूछना चाहता हूँ देखो आपको जो चीज़े समझ में आएगा तो बहुत easy हो जाएगा चप्टर basic question मेरा annual demand है और मैं एक बार जो demand करता हूँ ना 10,000 unit rate है मान लेते हैं 10 रुपे का rate है 10 रुपे का यानि 10,000 unit है और rate कितने का है 10 रुपे का मैंने कहा ordering cost जो है न हमारा वो है 20 रुपे ordering cost 20 रुपे का मतलब एक बार जाना और आना 20 रुपे खर्च हो जाएगे किराए में caring cost जो है CC मैंने बोला 10% है तो sir caring cost 10% का मतलब हमेशा याद रखना जब भी caring cost आपको percentage में देगा हमेशा वो rate का होगा इसका मतलब examiner बताना चाहता है caring cost हमारा 1 रुपीस है अब 1 रुपीस किस पे है वो total पे हमारा total unit जो भी निकाला था average करके समझ माई बात आपको तो आपको caring cost कभी भी amount में दे भी सकता है लेकिन maximum chances आपको caring cost amount में नहीं दिखेगा तो मैंने बता दिया 10% तो 10% किसका है भाई ये 10% इस rate का है rate का 10% यानि एक रुप समझ माई बात आपको इसके बाद मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि बताइए इस समान को जब मैं खरीदूंगा तो पूरे साल में यानि annual में मुझे कितना paid करना होगा मैं ये जानना चाहता हूँ आपसे कि पूरे साल में मुझे कितने रुपे payment करने होगे दुकानदार को एक महीने का नहीं पूछ रहा मैं, पूरे साल का, तो simply देखिए, मैं ही निकाल देता हूँ, पहली बात, तो एक तो आपका goods का, यानि आपका जो annual demand है, एक तो goods का payment होगा आपका, हाँ या नहीं, एक तो आपका पूरा goods का payment होना है, दूसरा number plus, यहाँ पे क्या जाएगा आप चल जाएगा, एक बात मैंने इसमें missing कर दिया, कि हमारा EOQ, EOQ जो है, हम हर बार जो माल या quantity मंगवाएंगे, वो माल मंगवाने का रहेगा हमारा हर बार का, मान लेते हैं हम 200 unit, suppose करो 200 unit, ठीक है, मैं यह जानना चाहता हूँ, कि पूरे साल में, मेरे pocket से कितने रुपे दु का टाइम देता हूँ, निकाल के बताओ, simple सा question है, general knowledge का question एक तरीके से, कि मैं दुकानदार के समान खरीदूँगा न, अब पूरे साल में जब खरीदूँगा, तो payment कितना करना होगा, total cost बताइए मुझे, निकाल के बताइए, फटा-फट, register pen निकाली और उसमें बताइए, simple सा point है, मैंने बहुत सारी बाते समझाई है, मैं बात करूँ, तो goods का खर्चा तो बड़े आसानी से निकाला जा सकता है, sir, क्या होगा goods का expense, goods का expense होगा, 10,000 unit multiply by 10, तो goods का खर्चा आगे हमारा, पहले तो इस बात को आप agree करिए, के sir, goods का खर्चा एक लाख है, sorry, एक लाख रुपए है, अब और कौन से खर्चे जोड लेने चाहिए, बताओ, एक ordering cost जोड लेना चाहिए, ordering cost कैसे निकलता है, पता है, ordering cost is equal to होता है, हमारा annual demand divided by EOQ, अभी बताए था न, note करने नहीं दिया, लेकिन अब note कर लेना, into में, ordering cost ठीक है, क्या है, annual demand कितने का है हमारा, और वैसे भी देखो, आप simple सोचो न, ordering cost का मतलब लाने ले जाने का कितना होगा, आपको पता है कि हम 10,000 unit साल में लाएंगे, एक बार में हम लेने कितने unit जाएंगे, तो आपको पता है, कितने चक्कर लगेंगे, 50, तो आपको पता है, goods, plus मैं ordering cost, और क्या जोड़ दें इसमें हम, चलिए इधर carrying cost निकाल देता हूँ, carrying cost कैसे निकालेंगे, average basis पे मैंने बताया था, carrying cost के लिए EOQ divided by 2 into में C, C जो भी carrying cost रहेगा हमारा rate, तो EOQ कितने थे हमारे, 200 unit divided by 2 into में C कितने, तो कितने आ जाएंगे ये, यानि आगे हमार 100 रुपे, तो total answer जो आएगा, एक लाख ये, एक हजार ये, 100 रुपे ये, तो सही जवाब है, एक लाख 1100 रुपे, एक लाख 1100 रुपे, total खर्च होगा, अब मैं चलो, आपसे general question पूछता हूँ, बताओ, क्या हम ये goods जो लेके आ रहे हैं, क्या ये economic order quantity के according है, genuinely? क्या ये economic order quantity के according मैंने मंगवाया है सारा मल, तो जवाब होगा no, सर कैसे पता चला, क्योंकि ये और ये equal, यही तो theory है इसका, क्या आपका जहाँ पर क्या हो जाता है, ordering cost, और carrying cost क्या हो जाता है, बराबर, तो इस question को देख के बोल दोगे, आपके business के अंदर goods का destroyed होने के chances, ज कोई doubt यहां तक, नहीं, तो एक बार आपने अभी फिलाल क्या note करना है, ये example रहने देना बेसक, अगर करना चाहते हो तो करना, एक तो ये formula note करिये आप, और ordering cost की, यहाँ पर लिखना आप, ordering cost निकालने का formula है, a divided by, eoq into मे, o, ठीक है, और carrying cost निकालने का formula क्या है हमारा, eoq divided by two, मैं यही लिखना हूँ, सामने जो लिखना है, वही इधर लिखना हूँ, into में c, यह हो गया, ठीक है, annual demand निकालने का कोई formula नहीं है, जितने का समान है, जितने का है, multiply करिये आप, यह तो theory का, मतलब eoq समझाना जो चाहते है, यह order cost था, यह मैंने गलत लिख दिया, OC होना चीए था, यह, मैंने इसी कर दिया, ठीक है, वैसे इसकी जुरत निये से मैं मिटा देता हूँ, हाँ जी, program वाले बच्चे, illustration number 2.4, और honors वाले बच्चे, illustration number 2.1 निकालेंगे, अब मैं 2 अगर बोल रहा हूँ, तो इसका मतलब है, यह chapter number 2 है, यह 100 आपका, normally divide करके, EOQ divided by 2, इसको क्या बोलेंगे, यह हमारा process है, जहाँ पे हम carrying cost निकालेंगे, फिर multiply 1 करेंगे, तो इसको multiply करने का 100 rupees है, यह carrying cost है 100 rupees का, मिलगे हर किसी को question, चलिए, बहुत basic सा question है, इतने सारे हमने theory, इतने detail में किया है न, कि आप में से किसी को दिक्कत नहीं होगा, हाँ, एक और इसका नाम है, एक और नाम बता दूँ, जैसे economic order quantity है न, इसे reorder quantity के नाम से भी जाना जाता है, reorder quantity, तो इसका एक और नाम लिख लीजिएगा, आगे आपके काम आएगा, इसका reorder quantity, इसको reorder quantity के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है न, कुश्चन हर किसी के पास है, मैं इसे मिटा देता हूँ, कुश्चन में क्या कहता है, मैं board पे भी लिखूँगा, वैसे book की जुरत तो है, लेकिन फिर भी मैं board पे लिख रहा हूँ, कहता है यहाँ पे कुश्चन में, के एक refrigerator manufacturer है, 1600 unit कहता है, purchase 1600 unit of certain components from the B, कोई refrigerator में components यूज हो रहागा, उसको खरीद रहा ही है, और his annual usage 1600 unit, तो यहाँ पे आपको कुश्चन में examiner ने A दे दिया, जो है 1600, कहता है the order placing cost 100 रुपीज, यानि आपको क्या दे दिया, O 100 रुपे का, कहता है carrying cost 8 रुपीज, यानि आप यहाँ पे amount में दे रहा है आपको 8 रुपीज, मैं CC बोल देता हूँ, carrying cost और वैसे C भी बोल सकते हैं, एक बात और बता दू, मैं interrupt कर रहा हूँ बीच में, कही बार, कही जगा है पे न, A को वो U use करते हैं, O को अपने according यूज कर लेते हैं, C को according अपने यूज करते हैं, मतलब अलग-अलग नाम के हिसाब से, अलग-अलग बुक में, आपके colleges में, अलग-अलग word भी इस्तेमाल किया जा सकता है, मतलब उनका एक ही है, क्योंकि वो भी abbreviation लिखेंगे, मान लोते हैं, कि मैंने इसको D कर दिया, use, A को D, तो वो कहेंगे D का मतलब annual demand है, ठीक है ना, तो उसमें आप confused मत होना, कि हमारे school में तो, हमारे college में तो ये formula लिखवा है, उसके according, ठीक है, आगे कहता, 8 रुपै, calculate economic order quantity, number of order, दूसरा point देखो, क्या बोलता है, number of order भी निकालना है आपको, time interval between the two order yearly, आपका, इसके बाद एक table बना रखा है, हम table की बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ है, यहाँ पर सीख रहे हैं क्या, E, O, Q निकालना, that's it, उसके आगे जो बना रखा है, ने के कैसे करेंगे, वो अगला step रहेगा हमारा, formula के हिसाब से क्या होगा, E, O, Q, is equal to 2A, O, divided by C, अब देखा जाएं तो 2 क्या है हमारा, और 1600, into में, 100 divided by, 8, और इसका under root, आपको calculator allowed है, तो मैं कहूंगा, calculator पर एक बार में निकालने, इसको बार बार करने की ज़ुरत नहीं है, जैसे 2 into में, 1600 into में 100, यह कर लिया, बस आपने under root को press करना, आपने आप ही, उसका जो होगा under root value find कर लेगा, काफी बच्चों को आता है, काफी बच्चों को नहीं पता है, under root side, दूसरे तरीके से निकाले, तो under root value find करोगे, तो automatically क्या आ जाएगा, यहां पर under root आ जाएगा, हाँ, divide करने के बाद, 2 into में, 1600 into में 100 divided by 8, उसके बाद under root तो यह आ गया हमारा, एक बाद मैं पूछता हूँ, यह 200 क्या है, बताओ, 200 क्या है यह, EOQ यानि economic order quantity, यहां पर ऐसा क्या होता होगा, order cost, carrying cost क्या होता होगा, proof करके देख लें एक बार, check भी तो करना चाहिए, proof करके, यह चीज ठीक भी आ रही है नहीं आ रही, वैसे तो जब यहीं से आए तो आएगा ही, ordering cost क्या होगा हमारा, ordering cost का formula लिखा है न, यह रहा, ordering cost का, annual demand, 1600 divided by EOQ, जो निकाल लिया हमने 200 into में 100, क्या आता है यह, 800, यह 2 से करेंगे तो 8, चलिए, यानि C भी यही आना चाहिए, C क्या था EOQ, divided by, 2 into में rate, क्या रहा है, 800, यही हमारा theory है इसका, कि दोनों के आगे हमारा, एक वला लागे, यह मैंने कई बार बोल सकता है, verify करें, proof करें, बोलेगा तो हम इस तरीके से ही proof करके, दिखाएंगे, ठीक है, चलिए एक बार note करिए इसके answer को, solution देखिए, two, कैसे find करेंगे, divide 15 से कर दो, under root find करो, तो यह आ रहा है देखो, 379, sorry, अब आप देखो, यहाँ पे point में digit आये था, तो जब कभी point में digit आये, तो आपने point के digit को क्या करना, ignore करना है, चाहे आपका 370, अब ऐसा भी हो सकता है, 379, 9.9 आ रहा हो, तो कई बार आपको answer देखने को मिलेगा 380, तो जो बच्चा 379 लिखके आता है exam में, उसका भी 100% accurate है, और जो 380 लिखके आता है, उसका भी 100% accurate है, चलिए एक और question देखते हैं, मैं board पर लिख रहा हूं question, ध्यान से समझना है, per unit, 40, ordering cost, 200, carrying cost, 25%, बुक की कोई जुरत नहीं है, सामने मैंने question लिख दिया है, बताईए, ध्यान से देखना, सेम इसी तरीके का question कई वार exam में आता है, question बहुत आसान है, और आपका answer भी उतनी आसानी से आपने निकाल के दिया, लेकिन marks उतनी आसानी से नहीं मिलेगा आपको, अब ध्यान देना क्या है, आप ध्यान से देखो, annual usage रुपीज होता है, और यहाँ पे मैं unit की बात करता हूँ, मैं हर बार annual demand unit के terms में बात कर रहा हूँ, examiner ने चलाकी से यहाँ पे क्या दे दिया रुपीज में, तो आप अगर इस तरीके से जिन बच्चों ने answer निकाला है, वो तो गलती हो गया, क्योंकि यह तो amount है, हमें रखना क्या है, units, तो सबसे पहले इस question में आपको पता करना पड़ेगा, कि annual demand है कितना, समझ रहे question, तो annual demand यानि यह होगा हमारा 1,60,000 रुपे खर्च करते हैं, और 40 रुपे का एक unit है, तो यानि 4,000 annual demand है, हमारा annual demand कितना है हमारा, आप देखिए, अब formula में कैसे put करेंगे 2, मैं रख देता हूं सामने, E, O, Q, formula में put करेंगे 2, और into में A, A की जगहे पे आपको रखना है 4,000, into में O, ordering cost आपका 200, divided by carrying cost, कुछ बच्चों को doubt है सर, 25 परसेंट का क्या करना है, तो 25 परसेंट क्या है हमारा carrying cost है, और ये 25 परसेंट हमेशा किस पे निकाला जाता है बताओ, पर unit price पे, तो पर unit price क्या है हमारा 40, तो 40 का आप 25 परसेंट निकालोगे, जो की आएगा 10, समझे बात आप, इसका under root निकालिए, तो आपका जवाब आएगा, answer is 400, तो ये 7 नंबर का question होगा exam में, अभी देखा पिछला लग अलत हो गया था, आसान था, अब यहाँ पे भी बच्चों का major जो question mark है, वो ये line है, और कुछ भी नहीं है, तो जब कभी भी बोलता है ना, 8% of average stock, इसका मतलब कुछ नहीं है, आपको इसी unit पे 8% find फ़कलना है, यानि जब कभी भी मैंने बोला ना, जब कभी भी आपको percentage के terms में CC देगा, आलवेज वो होगा किस पे, पर unit price पे, समझे बात, यानि again यहाँ पे answer कैसे निकालेंगे, E O Q is equal to, 2 multiply, annual demand मैंने बताएं यहाँ पे रुपीज का symbol नहीं है, 1 lakh, into में, carrying cost, ordering cost 50, divided by, divided by 8% of what, 20, तो 20 का 8% क्या हैगा, 1 point, इसका under root करेंगे, इसका under root, तो क्या हैगा इसका under root करने के बाद बताईए, कितना आ रहें, 5, 5 नहीं, 25, आप पता नहीं कैसे निकाल रहें, calculator जरूरी है, answer is, 20, 500, मेरे हिसाब से आपने फिर 20 से तो divide नहीं कर दिया था इसको, देखे, 25 आ रहे हैं, ठीक है, इसका जवाब है, 25, online में भी बच्चों का answer आ गया था, पच्चों करू ना, तो carrying cost का मतलब होता है, रखने का खर्चा, अब रखने का खर्चा, चाहिए, आपका rent दे रहे हूँ, वो भी रखने का खर्चा है, जहाँ पर आपने समान लाके रखा, और हो सकता है, वहाँ पर आपने fridge रखा हो, मान लेते हैं, समान को रखने के लिए fridge, और उस fridge को आपने EMI पे खरीदा हो, और उस पे interest जा रहा है आपका, वो भी आपका रखने के खर्चे में ही count होगा, any kind of expense related to storing, वो carrying cost के अंदर count होगा, तो यहाँ पर annual return, एक तरीके से annual return, आप इतना पैसा कमाते, annual return का मतलब होता है, इतने percent आप कमाते, किस पे जो भी आप investment करोगे, investment आपकी 30 रुपीज रखने हैं, तो 3 रुपे आप कमाते, जो कि आपको समान खरीदनी की वजह से, आप यह 3 रुपे नहीं कमा पाऊगे, तो यह आपका खर्चा है, और यह खर्चा 3 रुपे क्यूं हो रहा है, क्यूंकि आप carrying cost करोगे, उसे समान को रखी तो रहे हो, तो carrying cost का part ये भी रहेगा हमारा, rent, मकान का किराया, ये also जो है, वो भी किसका part होगा, carrying cost, तो अगर मैं यहाँ carrying cost आपको बताऊँ, तो carrying cost क्या होगा, हमारा एक रुपे किराया, और प्लस 3 रुपे, जो मेरा ब्याज मिलना चाहिए, जो मुझे profit का हकदार हूँ हूँ है, वो नहीं मिल पारा किसी reason के वज़े से, तो ये 3 भी carrying cost का part ही होगा, तो ultimately carrying cost का part कितने रुपे हैंगे, चाहर रुपे, अब देखिए, यानि आपका E O Q, 2 into में 800, into में 10, divided by 4, क्या आ गया? 200, note करिया, कौन सा point? Annual rate of return, Annual rate of return का मतलब है, investment पे पैसा, अब जब आप goods को खरीद के लाओगे, कहीं न कहीं पैसा आपका blockage हो रहा है, मान लेतने के मैंने ब्याज पे पैसे कहीं से लिए, और goods खरीद के रख लिया, तो अगर आप goods को नहीं खरीदते तो ब्याज पे पैसे नहीं लेने पड़ते, अगर आप समान को खरीद के रख रहे हो, तो ब्याज पे पैसे लेने पड़ रहे हो, तो जो ब्याज है वो समान रखने की वज़े से तो लेना पड़ रहा है आपको, तो ये भी किसका पार्ट माना जाएगा आपका केरिंग कॉस्ट का लाने का खर्चा नहीं यही है समान को रखने पे आपका इतना नुक्सान हो रहा है तो ये केरिंग कॉस्ट और रेंट भी क्या है हमारा केरिंग कॉस्ट और ये किस पे निकाला जाएगा परसंटेज जो investment होता है investment amount हमेशा निकलेगा इस पे पर unit cost पर ठीक है चल ये 200 unit आ गया यहां भी 200 unit तब ही 126 भी नहीं आ ला था ठीक है 100 है वो 100 आ जाएगा आपका ठीक है अरे आपका चलो मान लेते हैं कि 100 की जगा 10 रखा था लेकिन तब भी तो 64 नहीं आ रहा था monthly demand 200 unit unit rate बार रुपए ordering cost नहीं स्वरी पांच है यह ordering cost बार रुपए storage cost storage cost storage cost यह है 2% interest rate यह है 10% interest rate 10% निकाल यह EOQ कभी भी EOQ ना तो मंथली होता है ना annual होता है EOQ answer answer तो होता है कि यह इतने unit हमें मंगाना चाहिए ध्यान दीजिए आपको monthly demand जब दे तो सबसे पहले annual demand में convert कर ले 200 unit है तो multiply by 12 होगा तो अगर मैं EOQ निकालूं तो यह जो है ना 200 200 नी लेना 2 multiply by आपको 24 सो लेना है मैं multiply कर देता हूँ 200 multiply by 12 अगर यही quarterly होता तो 4 से multiply करते हाफ yearly होता तो 2 से multiply करते हैं इस्टोरेज का मतलब होता है रखने का खर्चा फिर से percentage दिया है मैंने पहले point में जब मैं समझा रहा रहा था मैंने जब percentage दे किस पे निकालना unit पे तो percentage है 2% 2% किसका पांच का तो 5 रुपे का 2% क्या होता है पॉइंट अब इंट्रस्ट भी एक तरीके से खर्चा है अभी तो समझाया था मैंने कि इंट्रस्ट भी हमारा खर्चा है तो 10% है तो 10% 5 का क्या होगा क्या रहा है 309 बोल लो 310 वही आसपास राउंड फिगर में आ रहा होगा 309.8 यानि 310 भी आंसर ठीक है